हेले दोस्तों आज की स्टूडियों में आपको इंडिया जी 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 एस ग्राम जाक सेवा का फॉर्म बरके दिखाने वाला हूँ उसका अभी पार्ट टू आया है यह आपने पार्ट वन नहीं देखा किससर किसे फॉर्म फिल अप करना है तो आप फॉर्म पर जाके देख सकते हैं बाकि आज की स्टूडियों में आपको पार्ट टू फॉर्म फिलिंग करके दिखाने वाला हूँ कि आप इंडिया जी इसका पार्ट टू फॉर्म के साथ सकते हैं ओन लाइन एप्लाई के से कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों वीजियो को शुरू करते हैं दोस्तों आपको इस साइट पे आजाना है सरकारे डिजाइल इसका लिंक में दे दूँगा इसके बाद आप नीचे स्क्रोल करेंगे तो यहां पर देख सकते हैं इसकी एज लिमिट देख सकते हैं इसके अलावा कौन से स्टेज में कित्ती वेकेंसी जिए यहां पर इसब करने के लिंक्स इसका एड़ी आपने नहीं किया तो भी अप्लाइ कर दीजएगा वह भी आपको YouTube पे मिल जाएगा यहां पर मैं आपको ने दिखाने वाला हूं। मैं पास्टवानच कम्प्लिट कर लिया था। तो मैं पॉम्itarian वाला एप्लाइक से शूरू करते हैं। है तो आपको जो पॉपॉज वीर्टेशन शुरू करते हैं। जब आपने first time ये form को भरा होगा part 1 में तो वहां से आपको registration number मिल गया होगा इसके वाद यहाँ पर circle apply को हम choose करेंगे कौन सी state के लिए आपने भरा था मैं MP select कर लेता हूँ उसके बाद आपको submit view option पर click करना है यहाँ पर देख सकते हैं कि मेरे mobile number पर एक OTP गया है जो मुझे यहाँ पर fill करना है तो यह पर मैं OTP जाल देता हूँ मैं उसके बाद यहाँ पर मैं capture fill कर लेता हूँ capture fill करने के बाद आप next option इस पर मैं किलिक करूंगा तो आप देख सकते हैं कि मैं form fill up की second option पर आ गया हूँ आपर मुझे अपना address देना है इसके बाद address को भनने के बाद आप यहाँ पर permanent और combination address को same भी कर सकते हैं और फिर आपको यहाँ पर अपका बोच सेलेक्ट करना है पिर आपको माक्स देखने के मिल जाएंगी माक्स मैंने सेलेक्ट कर लिया है यहाँ पर आपको subject चूज करने है कौन-कौन से subject है यहाँ पर आपके इसके बाद आपको यहाँ पर नीचे option save & continue के option पे किलिक कर देना ह इसके बाद यहाँ पर फिर से आपको select division apply करने का option दे रहा है यहाँ पर आपको कुछ details भी आ जाएंगी जैंजर मेल कास्ट वगरा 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 हो यहाँ पर मैं select कर लेता हूं division में यहाँ पर मैं बहुक्ताइब जिविजन सेलेक्ट कर लेता हूं में देख सकते हैं यहाँ पर मुझे reference देना है division के लिए तो यहाँ पर दे देता हूं में इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको division में number जाल देते हैं कि आपकी वेकैंशी किसी साबसे लगेगी यहाँ पर आप देख सकते हैं आप अपर सेलेक्ट डिविजन किये यहां पर फॉर्म एलिजिबिलिटी वेकंसी भी देखने के लिए मिल जाएगी इसको आप यहां पर डाउनलोट भी कर सकते हैं इसके बाद आप टिक कर देना है नीचे बाद आपर सेव एन प्रोसिट पर क्लिक करना है देख सकते हैं आप अपर application submitted successful यहने कि मेरी application आप अपर submit हो गएगी यहां पर आपको OK कर देना है यहां पर आप निचे स्क्रूल करेंगे तो यहां पर कुछ details देख सकते हैं आपर पुरा form ही आ गया है मैंने पुरा form अच्छे से यहां पर भर दिया है यहां सारी चीज़े देख सकते हैं, मेरी सारी चीज़े, यहां पर जिविजन जो मैंने सेलेक्ट कर रहे थे एक से छे तक, वो भी यहां पर दिखाई दे रहे हैं, इसके आलवा यहां पर रजिस्ट्रिशन नमबर और आपकी सारी इंफॉर्मेशन आपर दिखे रही है, तो तो इस तरगे से आप इस फोम को भर सकते हैं जो आखरी का मच्चा है वह प्रिंट का नीचे स्क्रूल करेंगे तो यहां पर प्रिंट लिखा इस पर में किलिक कर देता हूं मैं और आप देख सकते हैं यहां पर प्रिंट नहीं हो पार है प्रोब्लम की बात नहीं है दोस्तों यह दिये प्रिंट होने में दिये आपको प्रोब्लम हो रहे हैं तो आप यहां से आप इसका screen show भी ले सकते हैं जो मैं ले लेता हूँ आपके साथ इसी problem नहीं होगी तो आप इसको अच्छे से भर सकते हैं उसके भाद यहांपर आप bake कर सकते ह हैं तो इस। तरके से आप पुरा form को भर सकते हैं बिना किसी problem के